गुड बर्णिंग स्टुडेंट, मैं कवीता में आपकी मैच्छ टीचर, बच्चो आज वार्षिक कोर्स का फर्स्ट चाप्टर प्रतिशत्ता, यानि प्रतिशत्ता का अभ्याँ 63 मैं स्टार्ट कर रही हूँ, पहला सवाल है, सबते पहले में यह बताऊंगी कि प्रतिशत्ता क्या है, प्रतिशत्त क्या है, तो बच्चो जब किसी भिन्न के हर को, हर पता आपको कैसे केते हैं, बटे के नीचे की संक्या को हम हर कहते हैं, तो जब किसी भिन्न के हर को 100 से प्रकट किया जाता है, तब हम अंशिके साथ प्रतिशत्त शब्द का प्रयोग करते हैं, ठीक है, प्रतिशत्त का चिन्न क्या होता है, इस तरह होता है, अब पहला सवाल है, लगुत्तम भिन्न के रूप में लिखना है, इसको भिन्न के रूप में हमें लिखना है, तो प्रतिशत इस चिन्न का मतलब क्या होता है, 100, इस चिन्न का मतलब क्या है, 100, और ये किसका चिन्न है, प्रतिशत का, तो पचास लिखेंगे, और इस चिन्न क को हंटाएंगे तो नीचे क्या लेग देंगे सो अभी मैंने बताया प्रतिशत मैंने क्या हर को सो से प्रकट किया जाता है अब इसको काटेंगे इससे तो यह जिरो से यह जिरो कड़ गई और पांच एक पांच और पांच जूनी दस यानि कितना है एक बटे दो बिन्न का यह चिन्न का है का है प्रतिशत का इसका मतलब क्या होता है सो तो 125 इस चिन्न को आठा के हम नीचे क्या लेग देंगे सो ठीक अब इसको काटेंगे बचों यह ज़िए छोटे पाढ़े से काटे हैं या छोटे टेबल से काटें तो अधिक नमबर आएगा लेकिन हम ऐसा साता है और सौ भी आता है तो 25 पंचे 125 और 25 चों को 100 यानि कितना है पांच बटे चार अंसर आगे समझें आगे दूसरा सवाल है भिन्न के रूप में लिखना है इसको भी भिन्न के रूप में लिखना है जैसे उपर बताया उसी तरह नीचे का भी सवाल है लिकिन यह अंक के बाद एक नंबर के बाद है इक अंक के बाद है तो हम इस नंबर को हटाएंगे यहां एक जिरो को बढ़ा देंगे अब हमारे पास कितना है है एक सौ पचिस बटे के एक हजार हना अब फिर जब 125 को हमने 25 से काटा तो इसको भी काटेंगे तो 25 पंचे 125 और 25 चो को 100 और ये 0 बचा तो यहां आ गया फिर 5 से 40 कट रहा है 5 को 5 पचछठे 40 तो भिन्ने का रूप के आया एक बटे 8 कोई प्राब्लम नहीं आगे देखो आगे है 6 सही एक बटे 4 मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था ये मिश्र बिन्न है इसको हम पहले विशम बिन्न में चेंच करेंगे तो 6 सही एक बटे 4 इसका गुणा जो अंसर आएगा उसमें इसको हम जोर देंगे यह कि 6 गुड़े 4 प्लस 1 बटे 4 परसेंट है ना प्रसेंट का चिन्न हटाएंगे तो क्या करेंगे नीचे 100 क्योंकि प्रतीशत का मतलब क्या होता है कि हर को 100 से प्रकट करना अब 25 तो अकिला है यहां और 100 का गुणा चार में करेंगे तो 400 आ जाएगा अब इसको काटेंगे 5 से काट के देखे 25 25 पचथे 40 0 की 00 अभी भी काट रहा है पांच एक पांच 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 तीन बचा पांच शक कर तीश सोला पंच असी होता है यानि बिन्ने के आई एक बटे 16 अंसर आगे बच्चों समझ में कि परसेंट दिया है परसेंट का कोई भी नंबर दिया है उसको बिन्ने के रूप में किस तरफ रकट किया जाता है ओके थेंक यू झाल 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 झाल